नमस्कार, मैं प्रज्ञा पांडे और आप देख रहे हैं Live UP News 24। आज हम बात करेंगे नार्सिसिस्ट पर्सनालिटी डिसऑर्डर के बारे में। क्या आपको भी अपनी तारीफ सुनना पसंद है? क्या आपको दूसरों की आलोचना करने में मजा आती है? तो सावधान हो जाएं, यह कोई आम बात नहीं बल्कि आप एक नार्सिसिस्ट पर्सनालिटी डिसऑर्डर से गुजर रहे हैं। आजकल सब कुछ पाने की चाह और जीवन में पीछे ना छूट जाएं, इस बात का डर लोगों को अक्सर सताता रहा है। इसका असर जीवन के साथ-साथ दिमाग पर भी पड़ता है। मानसिक समस्याओं से पीड़ित लोग कई तरह के पर्सनालिटी डिसऑर्डर से गुजरते हैं, जिनमें से एक है narcissist personality disorder. Narcissist personality disorder एक तरह की मानसिक बीमारी है जिसमें व्यक्ति खुद को सबसे ज्यादा अधिक महत्व देता है। इस समस्या से पीड़ित व्यक्ति अपनी आलोचना झेल नहीं पाता है और इसे हम npd के नाम से भी जानते हैं। इस बीमारी में लोग खुद की एक अपनी अलग दुनिया बना लेते हैं। इस समस्या से जूझ रहे लोग खुद के इमोशंस पर काबू नहीं कर पाते हैं और अधिक से अधिक ध्यान देने की ललक पैदा कर लेते हैं। नार्सिसिस्ट पर्सनालिटी डिसऑर्डर से ग्रस्त व्यक्ति दूसरों से जलन करने में आगे होते हैं और अपने मन में यह भ्रम पाल लेते हैं कि लोग उनसे जलते हैं। npd से पीड़ित व्यक्ति का स्वभाव घमंडी होता है और वह साथ ही साथ बहुत ही जिद्दी किस्म के होते हैं। उनमें दूसरों के प्रति कोई भी दया या तरस नहीं होता है। नार्सिसिस्ट बीमारी एक व्यक्ति के स्वभाव को पूरी तरह से बदल देता है। अब बात करते हैं npd से कैसे बचा जा सकता है। विशेषज्ञों के मुताबिक npd से निपटने के लिए आपको टॉक थेरेपी का सहारा लेना चाहिए। यह थेरेपी आपको दूसरे लोगों से जुड़ने और उन्हें समझने के लिए बेहतर तरीका माना जाता है। आपको अपने पारिवारिक रिश्तों पर अधिक ध्यान देना चाहिए और परिवार के साथ अधिक से अधिक समय बिताना चाहिए। अपनी क्षमता और ताकत को पहचानने के साथ अपनी आलोचनाओं और असफलताओं को भी स्वीकार करना चाहिए। अपने आसपास सहकर्मियों और साथी के साथ बातचीत और उनको काम में सहयोग करना चाहिए। अपनी भावनाओं को समझें और उनका सम्मान करें। इस तरह के पर्सनालिटी डिसऑर्डर में व्यक्ति को अपने रूटीन और डाइट पर अधिक से अधिक ध्यान देना चाहिए। ऐसे में आपको हर प्रकार के ड्रग्स और अल्कोहल से दूर रहना चाहिए। नियमित रूप से आपको योग करना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए, जिससे आपके मन को शांति मिल सके। ऐसे ही और जानकारी के लिए आप देखते रहिए Live UP News 24।